इस लेसन को करने के बाद आप जान सकेंगे आउटपुट क्या है, इसके कितनी किस्में है, आम इस्तमाल होने वाली आउटपुट डिवाइसे कौन सी हैं? कंप्यूटर के बारे में अभी हमने ये देखा कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर को इंपुट कैसे दी जाती है, और इसके साथ कौन सी इंपुट डिवाइसेज लगाई जाती हैं, अब हम देखेंगे कि कंप्यूटर से आउटपुट कैसे ली जाती है, जिस तरह के section introduction to computer से आप इसे revise कर सकते हैं Types of Output Computer से हासिल होने वाली Output दो किसम की हो सकती है Output की पहली किसम वो है जो हम सर्फ computers की screen पर ही देख सकते हैं यानि वो output जो computer के इस्तमाल के बगैर नहीं देखी जा सकती इसे soft copy कहते हैं बाज वकात आपको computer की मदद से किया हुआ काम किसी काघस पर मुंतकिल करने की जरूरत होती है इस किसम की सुरतेहाल में आपको computer से जो output दरकार होती है उसे hard copy कहती है यानि hard copy computer की वो output है जिसे हम अपने हाथ से चू सकते हैं और जिसको बार बार देखने के लिए computer का इस्तमाल जरूरी नहीं होता इस तरह हमने देखा कि computer हमें दो किसम की output देता है यानि hard copy और soft copy अब हम देखते हैं कि hard copy और soft copy की मदद से हम किस किसम का data या information computer से हासिल कर सकते हैं सबसे पहले text यानि लिखाई एक output की किसम है रोज मर्रा की जिंदगी में खत, memo और रसीदे इस किसम की output के मिसाल हैं इसके अलावा computer से graphics यानि तस्वीरों की output भी हासिल की जाती है आवास या sound भी एक computer output की किसम है जो के speakers की मदद से computer में से सुनी जा सकती है अगर हम इन तीनों computer output की किसमों को मिलाकर उनका इस्तिमाल करें तो ये multimedia output कहलाएगी क्यूंकि इसमें एक से ज्यादा output mediums इस्तिमाल किये जा रही है मल्टी का लोगवी माईनी है एक से ज्यादा मसलिन रोज मारा की जिन्दगी में कोई सा भी काम ये project को बेहतर तरीके से करने के लिए हम presentations का इस्तिमाल करते हैं इन presentations में text, images, graphs और audio यानि अवास का इस्तिमाल किया जाता है आप computer के जिरिये multimedia इस्तिमाल करके ये काम ज्यादा असानी और बेहतर तरीके से कर सकते हैं Output Devices Output लेने के लिए जिस device की जरूरत होती है उसे output device का जाता है आम इस्तिमाल होने वाली output devices में printers, monitors और speakers शामिल हैं आईए हम इन output devices का तफसील से जायजा लेते हैं printers, printer एक ऐसी device है जो computer पर महफूज किया हुआ text और images एक कागस पर मुंतकिल करनी के लिए इस्तमाल होता है इसका मतलब ये है कि किसी भी information की hard copy हासिल करनी के लिए हमें printer की जरूरत होती है printers कई किस्म के होते हैं इस वक्ट आप मुक्तलिक किस्म के printers स्क्रीन पर देख रहे हैं हम इन सब को बारी-बारी तफसील से देखेंगे dot matrix printers इस किस्म के printer को dot matrix printer कहा जाता है ये नाव dot matrix दो अलफास को जोड़ कर बनाया गया है जो के dot और matrix है dot एक नुक्ते को कहते हैं जबके matrix नुक्तों के मजमूए की हैं dot matrix printer एक टाइप राइटर की तारा काम करता है इसमें नुक्तों की मदद से काघस पर अलफास बनाने और चापने के लिए pins इस्तमाल होती है ये pins ink ribbon पर जाकर लगती है जिसकी वज़ा से ink paper पर मुंतकिल हो जाती है एक pin से एक नुक्ता बनता है और बहुत से नुक्ते मिलकर एक character बनाती है जिससे कि आप screen पर नुक्तों की मदद से character लिखा हुआ देख रही है ये एक वक्त में एक character print करता है आम तोर पर dot matrix printer एक सेकिंड में 300 characters print करता है ये सबसे पुरानी printing technology है मशूर dot matrix printers में Epson और Microline dot matrix printers शामिल है line printers ये जो printer अब आप screen पर देख रहे हैं इसको line printer कहते हैं ये printer भी dot matrix printer की तरह है अलबता इसे line printer इसलिए कहते हैं क्यूंकि ये एक वक्त में एक character की बजाए एक line print करता है इसमें भी pins एक line और chain की सूरत में लगी होती है इन pins की मदद से एक line के तमाम characters एकठे print होते हैं ये speed और quality के लिहाज से dot matrix printers से ज्यादा बेहतर होता है आम तौर पर line printer की मदद से एक मिनट में 1200 lines print की जा सकती हैं तेज तरीन line printers में tally T6218 और Printronics P520 शामिल है laser printers ये देखिए ये दुनिया के सबसे बेहतरीन किसम के printer की एक तस्वीर है इस किसम के printer को laser printer कहते हैं ये printing की quality के लिहाज से दूसरे printer से काफी बेहतर होता है ये एक photocopier machine की तरह काम करता है laser printer आम तौर पर एक वक्त में एक line या लव्ज चापने की बजाए एक साथ पूरा page चापता या print करता है आम तौर पर इसके जरिए एक मिनट में 6 pages print किये जा सकती है laser printers में powdered ink एक cartridge में डाल कर इस्तमाल की जाती है मगर ये printers कीमत में दूसरे printers के मुकापले में कुछ महंगे होती है ज्यादा इस्तमाल होने वाले laser printers में HP laser jet और Samsung शामिल है ink jet printers अब जो printer आप स्क्रीन पर देख रही है इसे ink jet printer कहती है इसको ink jet printer इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इसमें कागस पर ink मुन्तकिल करने के लिए ink को nozzles में से गुजारा जाता है जिस तरह dot matrix printer में एक pin एक dot बनाती है इसी तरह ink jet printer में भी एक nozzle एक dot बनाती है ink jet printers खीमत में आम तोर पर सस्ते होते हैं मशूर ink jet printers में HP, Lexmark और Epson के printers शामिल है screen displays इस वक्त आप जो output device देख रहे हैं इसे monitor कहते हैं ये computer की बुनियादी output device है monitor देखने में एक आम TV जैसा होता है इसके जरीए हम computer में मौजूद text, images और दूसरे software's देखने हैं और आसानी से इस्तमाल कर सकते हैं monitors कई किस्मों के होते हैं हम इन में से CRT monitors, LCD monitors, multimedia projectors के बारे में आपको बताएंगी CRT monitors इस वक्त आप एक आम CRT monitor यानि cathode ray tube वाले monitor को अपनी screen पर देख रहे हैं जो भी आप screen पर देखती हैं, उसको display कहते हैं जिस तरह TV पर कुछ buttons लगे होते हैं इसी तरह monitors पर भी कुछ बुनियादी बटन लगे होते हैं, जो हर किसम के monitor पर मौजूद होते हैं इन में से एक power button होता है और बागी button screen के display को ठीक करने या उसको बेहतर बनाने के लिए इस्तमाल होते हैं ज्यादा इस्तमाल होने वाले monitors में Philips Professional Brilliance 107P और Samsung Sync Master 551V शामिल हैं LCD monitors, क्या ये भी monitor है? जी हाँ, इस किसम के monitor को LCD monitors का नाम दिया जाता है इन में liquid crystals इस्तमाल किये जाते हैं, जो के आम तोर पर scientific calculators में इस्तमाल किये जाते हैं इस किसम के monitors की खासियत इनकी खुबसूरती और इनके वजन और size में है CRT monitors के मकाबले में ये पतले होती हैं, इसलिए इनको छोटी से छोटी जगा पर आसानी से रखा जा सकता है जैसा के आम देख रही हैं के LCD monitors पर भी वो ही पन्यादी बटन लगे हुए हैं, इन buttons का यहाँ पर भी वो ही function है, जो के दूसी किसमों के monitors पर होता है मशूर LCD monitors में Samsung Sync Master LCD, Sony LCD Monitor और Dell LCD Monitor शामिल हैं Multimedia Projectors Monitors को तो हमने देख लिया, अब हम Multimedia Projectors के बारे में सीखते हैं कभी अब सिनमा घर गए हैं, क्या आपने कभी सोचा कि जो फिल्म आप अपने घर में छोटी सी TV स्क्रीन पर देखते हैं वो ये फिल्म एक सिनमा के अंदर बड़े परदे पर कैसे नजर आती है ये सब कमाल Multimedia Projector का है इसे Multimedia Projector इसलिए कहते हैं क्योंकि ये ना सिर्फ monitor की display को बड़ा और enlarge करता है और किसी परदे या दिवार की ऊपर project करता है बलकि इसके जरीए हमें अवाज भी आती है प्रोजेक्टर का काम एक magnifying glass के काम जैसा होता है क्योंकि ये बिल्कुल उसी की तरह एक तस्वीर को उसके original size से बड़ा कर देता है एप्सोन, PowerLight 811 Multimedia और तोशिभा, Digital Multimedia Projector के Multimedia Projectors ज्यादा मशूर है Speakers, वो output device जिसके जरीए हम computer में महफूज की हुई आवाज सुनते हैं, उसे speakers कहते हैं बाजार में मुख्तलिफ types के speakers दस्तियाब है Computer speakers, arm speakers से मिलते जुलते होते हैं एक computer के साथ, usually, दो speakers लगे होते हैं गौर करें कि इस वक्त आप इन्ही speakers की जरीए मेरी आवाज सुन रही हैं Speakers में Yamaha 5.1 और Logitech Z640 और दूसरे काफी मशूर हैं Summary इस lesson में आपने देखा कि output किसे कहते हैं और इसकी कितनी किसमे हैं इसके अलावा आम इस्तमाल होने वाली output devices में printers, monitors और speakers वगेरा शामिल हैं